जी वालेकुम असलाम और आमतुल्लाव परकातो आवाज सर आपको मिल लेए प्रोपर बहुत अच्छी आवाज मिल लेए आपके था कि मतलब हम आपसे जो है तीन भूद्धे पे तीन टॉपिक पे आज डिसकस करेंगे उसमें सबसे पहला जो हमारा टॉपिक होगा वो आपके पाथक जो अभी जो है पुछ दिनों के लिए चुटी पे गए हैं या फिर टांस्पर हो गया जबकि आज जो है आमिर सुभानी साहब का आमिर सुभानी सरका जो है एक है मजमून वो पूरे जो है गर्दिश किया जिसमें यह कहत किया था कि एसी एस के के पाथक एस्थी के वारे में घएजिद को इसी के बारे में आपको बता दो करें जो करी एस को मिलनी की साधते नशिब हुई है जिसमें जन्म जनाब पाथक साहब है मैं इनका बड़ा मदा हूं इसलिए कि यह वाकई में यह वाकई जो हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं किसी मामले में किसी को इन पर इतराज हो सकता है लेकिन कुल मिलागर बात है कि बहुत अच्छी अमने अच्छा काम यह कर रहे हैं देखिए इनका जो टर्म रहा यह बच्चे इस्कूल आने लगे यह भी बहुत अच्छा रहा और सबसे बड़ी बात सबसे बड़ी बात जो बहुत इंपोर्टेंट है मुहतरम वह यह है कि आप देखें होंगे कि इन्हों ने जून में अपना जो है मैं टाली में जून में आये और जून से अब तक पेमेंट केतना वक्त पर मिला है पेमेंट का मामला देख लीजिए यह और भी कुछ देखिये मिशन दक्ष जो चला रहे हैं यह मैं बहुत ही इसका कदरदान हूं वाकरी में इस्कूलों में वह बच्चे जो में ने स्ट्रीम तो दूब करें किए पाञट साहब वापिस आए और वापिस आकर यह वन मामला चल रहना handlar आए और इसी तरह नहीं में यह काम कर रहे हैं इसी बुलिट के स्पीड में आगार यह सक्षब कवी इंतिहान लें और हम लोग को जल्दी से जल्दी सरकारी मुलाजिम की हैसियत को दे दें तो ये जतना बेहतरी इन से और जतना स्पीड में काम कर रहे हैं मैं नहीं समझता हूँ कि दूसरे लोग आकर इसी तरह से काम को शायद अंजाम दे इसलिए द्वा करें कि एस पाटक साहब वक्त पर सद्रा तारीक को मतलब अपना मुहक्वा में खिद्मात पर वापिस आ जाएं तो ये बहुत अच्छी बात है हाँ कुछ रही है कुछ कमी रही है जैसे देखिए अब्दुलाज साहब ये जो छुटियों में जो तर्मीम किया ये बहुत बड़ी कमी है छुटियों में म दो चीजों के बाद केके पाठक बहुत अच्छे आफसर हैं और इन जैसे अफसर को वाकई में में तालिम को जरूरत तो ये जो बातें आ रहें सर कि बहुत जल्द जो है टाइमिंग भी जो है फिर से जो पुराना टाइमिंग है वही हो जाएगा और जैसे चुटियां पह काम चल रहा है और यह बिलकुल आप बहुत दिर बहुत जल्द देखेंगे इंशाल्ला के चुटियों में तर्मीम भी और जैसे पहले स्कूल चला करता था वैसे वेसे वी हो गया यह सबने माकमा में खिदमात अंजाम देने लगें पाठक चाहब वह इसलिए कि मुम्किन है बहुत हद तक मुम्किन है कि बेगार सच्छमता के सब को ऐसे ही राजी कर्मी का मतलब दर्जा मिल जाए इस पर भी बातें हो रही हैं दूसरा वह जो एतराज है हम लोगों को विशिष्ट तो ये एक्सक् enrichi भी हटने का पूरी तरह है मतलब ऺटने का अमकान है तो दो तीन बात है यह उमीद है यह मैंऄ बहुत मतलब आपको मालूम है कि मैं सबसे पहले आपको इतला करता हूँ तो मैं आपको ये इतला दे लूँ कि वाugई में वो दिन भी मतलब शायद आपको देखने को मिले कि मने बिगए इम्तिहान के बिगए हैं कि सबको ऐसे ही मतलब सरकारी मुलाजिंक्य ऐसे को करार हो जाएं यही तो चार हैं सर सारे जितने भी जो है खुसुसां नियोजी तेसा तेजा हैं तमाम लोग यही चार हैं क्योंकि बहुत दिनों से जो है बहुत सारी बाते हैं तो यही हम लोग भी चार हैं कि वो आएं और कई बाते हैं इन में खुबी जो च्छन के सामने फोई ठीकाना नहीं था लेकिन अभी BPSC दोनों टर्म हुआ है और पूरे के पूरे लोगों की बाहली हो गई है इसके अलावा पहले ऐसा तेजा की तनखा़ जो है वो फेस्टीवर्स के मौके पे एद पे होली पे दीवाली पे मिला करता था लेकिन अब हर महिने मिल रहा है यह तो ये तमाम बाते हैं जी बहुत वह शुक्रिया अच्छा सर अब हम चलते हैं दूसरे सवाल के जानेब तो दूसरे सवाल का जवाब आपने इसी में बता दिया फिर भी हम यह चाहेंगे यह विशिस्ट सिक्षक नियामा वली दो हजार तैस है इसमें जो तर्मीम की बात हो रही थी वो मतलब कब तक उमीद है कि इसका जो है मतलब तर्मीम सुदा नियामा वली जो है विलकम ऑन म से पब्लिक आने दिए 17 तारीक के बाद इंशाललब बहुत जल्दी और बहुत स्पीड में इसी पुलेट की रफ्तार में आपको देखने को मिलेगा वापीस आने दीजिए दोआ कि जिए कि उनका काम करने का अपना एक अंदाज है उनका आपना जो एक हुनर है मतलब इनका जी पुलेट के स्पीड से मतलब काम जो है मतलब शुरू हो और बहुत जल्द आपको यह चीज जो आपने कहा यह देखने को मिले मैं बड़ा मद्दा हूं जनाब जनाब केके पाठक सहाब के को अंजाम देना और बुलेट की जो रफ्तार है आप दुआ करें कि इसी पुलेट की रफ्तार से सरकार के जानिब से एफेड़ेविट नहीं जमा किया गया अलफ नामा दायर नहीं किया गया दस तारीख को भी हलफ नामा दायर नहीं किया गया है सो सिर्फ प्रोशीडिंग हुआ और काम कुछ मद्दब नहीं हुआ अगली जो तारीख है इसमें बीस फरवरी की अगली तारीख है इस दिन मतलब कर रिमार्स है कि इस दिन हलफ नामा आप लोग मतलब अपना ज़रूर जमा करें हलफ नामा उससे पहले मतलब आजाना है हलफ नामा आएगा तो इस तारीक को हमारी मतलब मद्द बहुत मजबूत इस पर हेरिंग होगा और जो एसादजा को पूरे हिंदुस्तान में खासकर हमारे बिहार में हम जो लोग एनाइवेस से ट्रेनिंग किये हैं जो गहर यकीनी अंगहां कि थे बहुत बहुत शुक्रीया जितने हमारे विवर्स हैं सारे लोगों को बहुत बहुत ठैकर अब को भी आप से जो जो आनगा कि कि आ